जलते घर को देखने वालों फूस का छप्पर आपका है, आपके पीछे तेज हवा है, आगे मुकद्दर आपका है। उसके कत्ल पे मैं भी चुप था, मेरा नंबर अब आया। मेरे कत्ल पे आप भी चुप हो, अगला नंबर आपका है। नमस्कार, मैं कविता उनियाल, आप देख रहे हैं Media Today TV. अब से कुछ साल पहले जिस तरह से म्यांमार में रोहिंग्या मुसलमान अपनी जान बचाकर भागे थे, अब ठीक उसी तरह वहां के बहुसंख्यक लोग अपनी जान बचाकर भागने के लिए मजबूर हो गए हैं। आपको बता दें, म्यांमार में वहां की आर्मी ने जिस तरह रोहिंग्या मुसलमानों पर जुल्म ढाया था, लाखों बेकसूरों को मौत के घाट उतार दिया गया और जो जिंदा बच गए वो अपनी जान बचाने के लिए या तो बांग्लादेश चले गए या उन्होंने भारत में शरण ले ली। उस वक्त म्यांमार की आर्मी की उन घिनौनी करतूतों पर म्यांमार के लोग चुप थे। इतना ही नहीं, वहां की सरकार ने बहुसंख्यकों को खुश करने के लिए आर्मी के हाथ नहीं रोके, लेकिन उस वक्त जो म्यांमार में रोहिंग्या मुसलमानों के साथ हुआ था, आज वही म्यांमार की जनता के साथ हो रहा है। म्यांमार की आर्मी ने वहां का तख्ता पलटकर सत्ता अपने हाथ में ले ली थी। लोग देश का लोकतंत्र बचाने के लिए सड़कों पर निकल रहे हैं और वहां की आर्मी खुलेआम लोगों पर गोली चला रही है। हालात इतने खराब हो चुके हैं कि वहां के लोगों को अपनी जान बचाने के लिए देश छोड़कर जाना पड़ रहा है। क्या है पूरा मामला, हम आपको विस्तार से बताएंगे। अगर आपको न्यूज अच्छी लगे तो न्यूज को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे Media Today TV चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी न्यूज सबसे पहले आप तक पहुंचे। अगर म्यांमार की जनता ने उस वक्त आर्मी द्वारा हुए रोहिंग्या मुसलमानों पर अत्याचार का विरोध किया होता तो आज उन्हें इस मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ता। म्यांमार सेना की बर्बरता से बड़ी संख्या में वहां के लोगों का पलायन शुरू हो गया है। वहां से भाग रहे दर्जनों लोग भारत की सीमा में प्रवेश कर चुके हैं। उससे भी ज्यादा लोग इसी मकसद से सीमा के आसपास मौजूद हैं। अब हालात ये हो गए हैं कि पिछले सालों में रोहिंग्या मुसलमानों के साथ म्यांमार में जो कुछ भी हुआ और अब वही म्यांमार के बहुसंख्यक आबादी के साथ दोहराया जा रहा है। आपको बता दें, म्यांमार के अल्पसंख्यक दशकों से सेना का उत्पीड़न झेल रहे थे। पहाड़ी और जंगल के क्षेत्रों में रहने वाले अल्पसंख्यक समूहों पर अत्याचार दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा था। उन इलाकों में कत्लेआम, बलात्कार, जबरन मजदूरी आदि लंबे समय से आम बात हो गई थी। 2016-17 में सेना के अत्याचार के कारण सात लाख चालीस हजार रोहिंग्या मुसलमान पलायन करके बांग्लादेश चले गए थे। 2019 में संयुक्त राष्ट्र ने म्यांमार में अल्पसंख्यकों के साथ सेना के सलूक को मानवाधिकार का हनन बताया था, लेकिन उस वक्त ना तो संयुक्त राष्ट्र ने कोई कठोर कदम उठाया और ना ही म्यांमार की जनता ने। अब जब म्यांमार की सेना का आतंक वहां के बहुसंख्यक लोगों को झेलना पड़ रहा है, तब वो भी चिल्ला रहे हैं और संयुक्त राष्ट्र भी म्यांमार पर प्रतिबंध लगाने की बात कर रहा है। पिछले महीने आठ पुलिसकर्मी म्यांमार से भागकर भारत के मिजोरम में आ गए थे। अब म्यांमार ने भारत से भी उन आठ पुलिसकर्मियों को वापस भेजने का अनुरोध किया है। म्यांमार के साथ मिजोरम की 510 किलोमीटर लंबी सीमा लगती है। म्यांमार में सेना तख्ता पलट के बाद से वहां के 16 नागरिकों ने भारत की सीमा पार करके मिजोरम में शरण ली है। आप मिलेंगे अगली खबर के साथ। आपको मेरी ये न्यूज कैसी लगे मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। शुक्रिया।